जय हिंद। आतिशी मारलेना नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। जब दिल्ली के लोग पानी के लिए तरस रहे थे तो ये दिल्ली में जल बोर्ड की मंत्री हुआ करती थी और दिल्ली के लोगों को पूरी गर्मी जो है बिना पानी जो है प्यासे मरना पड़ा था। अभी बरसात का दिन है और दिल्ली सरकार के पास इतना भी पैसा नहीं है कि बारिश के दिनों में जो है दिल्ली की जो सड़कें जो है वो टूट चुकी है, उसका खस्ताहाल हो चुका है, उसको ठीक करा सके। यहां तक कि दिल्ली के सरकार के पास इतना भी पैसा नहीं है कि दिल्ली का जो ड्रेनेज सिस्टम है, सीवर सिस्टम है, उसकी जो है साफ सफाई करा सके। अरविंद केजरीवाल जब जेल चले गए तो दिल्ली जो है कर्नाटक, हिमांचल प्रदेश और पंजाब के रास्तों पे निकल पड़ा। मैं इन तीन राज्यों का नाम इसलिए रख रहा हूं क्योंकि कर्नाटक सरकार ने घोषणा किया था कि हम फ्री में बहुत सारी चीजें देंगे और सरकार जब बनी तो उसके बाद से जब कर्नाटक का इकोनॉमी खराब हुआ तो पेट्रोल और डीजल का दाम बढ़ा देना पड़ा। हिमांचल जो है वो क्राइसिस झेल रहा है और पूरी तरीके से जो है वो अब केंद्र के आ, आ, डोनेशन पे जो है वो डिपेंडेंट हो गया हिमांचल प्रदेश। और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान का जो वो स्टेटमेंट आप सभी को पता होगा कि किस प्रकार से जो है पंजाब में फ्री के चक्कर में आ, पंजाब का बेड़ा गर्क हो गया। अब अरविंद केजरीवाल के पास एक ही ऑप्शन था कि जो 2025 में फरवरी में दिल्ली में चुनाव होने वाला था उसके पहले दिल्ली के लिए कुछ अप्रत्याशित रूप से इन्हें करना पड़ता, क्योंकि इन्होंने 10 साल के अंदर जो है फ्री के अलावा कुछ नहीं किया। दिल्ली को जो है वो नर्क बना दिया, दिल्ली की सड़कें खराब हो गई, दिल्ली का ट्रैफिक सिस्टम जो है वो खराब हो गया, दिल्ली के लोगों की स्थिति खराब हो गई, दिल्ली का प्रदूषण लेवल जो है वो पूरे दुनिया में टॉप पे चला गया। यमुना साफ करने की इन लोगों ने बातचीत की थी और यमुना की स्थिति आप सभी को पता है। हर घर में पानी पहुंचाने की बात की थी, हर घर में पानी पहुंचा, लेकिन बारिश के दिनों में, गर्मी और ठंडा के दिनों में लोग जो है वो प्रदूषण और प्यासे मरने को मजबूर हो गए। इन सब चीजों के बीच में अरविंद केजरीवाल ने सोचा कि एक मास्टर स्ट्रोक खेलते हैं और एक महिला को जो है सीएम बनाते हैं जो रबर स्टाम्प की तरह काम करेगी दिल्ली में मेरे लिए। उन्होंने जेल जाने से पहले अपनी पत्नी को बनाने का प्रयास किया, लेकिन इस पे सहमति नहीं बन पाई। बहुत सारे विधायक जो है नाराज हो गए, राघव चड्ढा लंदन चले गए। तो इन्होंने सोचा कि जेल से जो है मैं दिल्ली को चलाने का प्रयास करूंगा। इसका दुष्परिणाम यह हुआ कि पूरे दिल्ली का सीवर सिस्टम साफ नहीं हुआ और राव आईएएस एकेडमी में जो हादसा हुआ उसके लिए केजरीवाल की वो नीति दोषी थी। उसके अलावा जो है बहुत सारे अंडरपास में पानी भरा, उसके उसमें जो है बहुत सारे लोगों की मौत हो गई। अब केजरीवाल ने सोचा कि सेंटीमेंट के साथ खिलवाड़ करते हैं दिल्ली के लोगों के साथ एक बार फिर से, जैसे पिछली बार जो है फ्री के चक्कर में जो है उन्होंने दिल्ली के लोगों को जो है पॉल्यूटेड वातावरण में रहने को मजबूर कर दिया और गर्मी के दिनों में प्यासे मरने को मजबूर कर दिया।
इन्होंने आतिशी मार्लेना, अब आतिशी अपने आप को कहती है कि वो आतिशी सिंह है। आतिशी सिंह इसलिए कहती है कि वो बोलती है कि मैंने मार्लेना सरनेम जो रखा था वो लेनिन और मार्क्स के नाम पे रखा था, फिर भी जो है उसको जब आप सेट करेंगे तो सेट नहीं होगा। आतिशी के पिताजी प्रोफेसर थे और अफजल गुरु का फांसी रुकवाने के लिए उन्होंने लेटर दिया था, ऐसा न्यूज में चल रहा है। आतिशी के पति जो है रिसर्चर हैं और एक न्यूज एजेंसी जो है कैसे सत्रह करोड़ रुपया जो है जो आतिशी की आ, का रिलेटिव है वो जो है कैसे सत्रह करोड़ रुपया जो है वो सारी चीजें शराब घोटाला में कैसे संलिप्त है, ये सारी चीजें। अब आतिशी जो अपने ही सरकार के खिलाफ, अपने ही मंत्रालय के खिलाफ धरना प्रदर्शन करना शुरू कर देती थी। दिल्ली के लोगों को पानी नहीं मिलता था तो धरने पे बैठ जाती थी, कहना शुरू कर देती थी कि दिल्ली के लोगों को पानी दो, पानी दो। अरे यार मंत्री आप हो, पानी कौन देगा? राष्ट्रपति तो ही पानी देंगे, मंत्री आप हो, आपको पानी देना है। तो बोलती थी कि जो है हरियाणा से पानी नहीं आ रहा है, उनकी सरकार पंजाब में है, वाईएसएल का पानी जो है पंजाब से, यमुना सतलज रिवर का पानी जो है पंजाब से आता है, वहां पे कुछ नहीं बोलती थी। हिमांचल से पानी आता था, वहां पे कुछ नहीं बोलती थी और धरना पे बैठ जाती थी। अब इन सब चीजों के बीच में फिर से दिल्ली के लोगों को जो है इस ठंड के मौसम में प्रदूषित वातावरण में मरना पड़ेगा। और इस बार जो है दोषी केजरीवाल नहीं होंगे, इस बार दोषी जो है आतिशी होगी और सारा विरोध प्रदर्शन आतिशी के खिलाफ होगा और केजरीवाल जो है आराम से राजनीति जो है करने का प्रयास करेंगे और कहेंगे कि इस बार जो है मौका दीजिए, मैं बनूंगा सीएम तो जो है पूरे अपने राज्य को जो है वो सिंगापुर से ज्यादा सुंदर, स्वच्छ और समृद्ध बना दूंगा। फिर से यही बोलना पड़ेगा उनको। और जो गलतियां होगी वो सारी गलतियों की जिम्मेवारी जो है आतिशी को लेना पड़ेगा और इस बेसिस पे जो है अरविंद केजरीवाल जी इस बार चुनाव लड़ेंगे। हालांकि दो बार अरविंद केजरीवाल जी को भारी सफलता मिला, 2014 में और 2019 में, दो, दो हजार बीस में, सॉरी। और ये सफलता इसलिए मिला अरविंद केजरीवाल जी को क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी जो है वो फ्री का घोषणा किए थे कि फ्री बस है। अब डीटीसी का हालत ऐसी हो गई है कि वो जो घाटे में है, जल बोर्ड जो है पहले फायदे में हुआ करता था, दस हजार करोड़ रुपया का फायदे में हुआ करता था, अब सत्तर हजार करोड़ रुपया, सत्तर हजार करोड़ रुपया को समझने की जरूरत है कि बिहार सरकार को जो आर्थिक पैकेज के रूप में केंद्र सरकार ने जो पैसा दिया था वो सिर्फ और सिर्फ साठ हजार करोड़ रुपया से कम दिया था, साठ हजार करोड़ रुपया से थोड़ा सा कम दिया था। अब सोचिए बिहार सरकार को आर्थिक पैकेज मिला था साठ हजार करोड़ रुपया और दिल्ली का सिर्फ और सिर्फ एक मंत्रालय जो दिल्ली का जल बोर्ड है वो सत्तर हजार करोड़ रुपया घाटे में चला गया केजरीवाल के देखरेख में। इस प्रकार से दिल्ली में करप्शन चरम सीमा पे है। अब इस बार लोग कहेंगे कि आपने तो बिजली फ्री दे दिया, बस फ्री दे दिया और दस साल से जो है बिजली और पानी और बस के चक्कर में जो है आप जो है सीएम बने हैं।
इस बार आप क्या देंगे? तो केजरीवाल कहेंगे कि हम इस बार जो है सिंगापुर बनाएंगे दिल्ली को, जैसे जो है पिछले दस साल से बनाते आ रहे हैं, ऐसा कुछ घोषणा करेंगे। और उसके अलावा ये कहेंगे कि दिल्ली वाले आप अपने अपने खाते का डिटेल्स हमें दे दो, हम आपके खाते में जो है आधा आधा किलो जो है सोना डाले करेंगे चुनाव जीतने के बाद। और ऐसा केजरीवाल कर भी सकते हैं, लेकिन करने से पहले जो है दिल्ली के लोगों को मरने के लिए मजबूर कर देंगे कि आप फांसी लगाओ तब आपके खाते में आधा किलो सोना देंगे। काहे कह रहे हैं? काहे कि फ्री बिजली, फ्री बस और फ्री पानी के चक्कर में आपको प्यासा मरना पड़ा, आपको ट्रैफिक जाम की समस्याओं का सामना करना पड़ा, आपको प्रदूषित वातावरण दिल्ली में रहना पड़ा, बहुत सारे बुजुर्ग लोग, बहुत सारे बच्चे जो है वो बीमार हुए, बहुत सारी महिलाएं बीमार हुई, प्रेग्नेंट औरतें बीमार हुई और बहुत सारे लोग जो है आ, काल के गाल में समा गए। तो दिल्ली देश की राजधानी है और देश की राजधानी को जो है डमरू बना के छोड़ने की जरूरत नहीं है, जो कोई भी आए तो बजा के चला जाए। अब दिल्ली के लोगों को जो है अपने हिसाब से और फ्री के चक्कर में ना पड़ते हुए दिल्ली के हित में जो है वो वोट करना होगा। और अगली बार जब चुनाव हो तो आतिशी और आतिशी मारलेना, जो आतिशी सिंह हो चुकी हैं, हालांकि उन्होंने सरनेम मारलेना ही रखा था, लेकिन वोट लेने के लिए जो है आतिशी सिंह हो गई, तो आतिशी मारलेना उर्फ आतिशी सिंह को जो है सबक सिखाना है, केजरीवाल को सबक सिखाना है और दिल्ली को प्रदूषित मुक्त बनाना है और दिल्ली में ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त करना। आप केजरीवाल से कुछ भी पूछेंगे तो कहेंगे कि हमारे हाथ में नहीं है। यहां तक कि सड़कें खराब हुई तो एक एफएम चैनल वाले ने एक विधायक को फोन किया कि आपके यहाँ पे सड़क खराब है, तो विधायक जी ने कहा कि राज्यपाल महोदय जानते हैं। अरे ससुर, काहे लाख विधायक बनाया है दिल्ली का लोग आप लोगों को, काहे लाख खाली बकचोदी रेलने के लिए? बताइए, इस बार जो है दिल्ली के लोग सबक सिखाएंगे और नई सरकार दिल्ली में जो है अगली बार जब चुनाव होगा तो बनेगी। और नई सरकार जो है ना वो नाटक करने वाली सरकार नहीं बनेगी जो बात बात में नाटक करना शुरू कर देती है, बात बात में जो है दंगाइयों का साथ देती है, जो पाकिस्तान आ, आ, में सर्जिकल स्ट्राइक होता है तो उसका सबूत मांगती है, बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ हिंसा होता है तो चुप रहती है, हिंदुओं के ऊपर गोली चलाने वाले के समर्थन में खड़ी हो जाती है। तो वैसी सरकार का जड़ जो है पूरी तरीके से अब खोखला हो चुका है। दिल्ली के लोग इस चुनाव में जो है उखाड़ के फेंकेंगे और दिल्ली में नई सरकार बनेगी तो दिल्ली का सच में विकास होगा। एक बात मैं कह देना चाहता हूं, किसी को अच्छा लगे या बुरा, शीला दीक्षित जो सीएम थी दिल्ली की, वहां तक दिल्ली का विकास हुआ। और शीला दीक्षित का ट्विनिंग देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी से भी अच्छा था, मनमोहन सिंह जी से भी अच्छा था। आ, शीला दीक्षित जो है वो आ, मतलब कि भाजपा सरकार में भी जो है दिल्ली में काम कर ली थी। मेट्रो जो है, मेट्रो प्रोजेक्ट जो है अटल बिहारी वाजपेयी का ड्रीम प्रोजेक्ट था और शीला दीक्षित उस समय सीएम हुआ करती थी। तो इस बार जो है दिल्ली की जनता ने सोच लिया है कि ये आम आदमी पार्टी जो बात बात में नाटक करती है, इसको जो है अब खत्म करना है और नया सरकार बनाना है। और नया सरकार जो है फिर से अटल बिहारी वाजपेयी जिस प्रकार से डेवलपमेंट करते थे दिल्ली के लिए, जिस प्रकार से सुषमा स्वराज ने दिल्ली को चलाया था, उस प्रकार की सरकार जो है दिल्ली में बनेगी और नई सरकार नए तरीके से दिल्ली को नए रास्ते पे जो है आ, आ, सच में नया दिल्ली बनाएगी। बाकी आतिशी जो सीएम बनी है उसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं? आतिशी मरलेना है या आतिशी सिंह है? अरविंद केजरीवाल ने ये मास्टर स्ट्रोक खेला है कि अपने ऊपर से जिम्मेवारी को जो है वो पास देने का प्रयास किया है। कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप लोग अपना राय जरूर रखें। और हाँ, बिहार के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं? बिहार में इंडस्ट्री कैसे लगेगा, बिहार में रोजगार सृजन कैसे होगा, इसके बारे में भी आप लोग अपना राय रख सकते हैं। जय हिंद।